मेरे बच्चे की आँखों से आसू नहीं थम रहे सतीस कौसिक की निधन पर भावग हुए रूमी जाफरी बोले हम सब परिवार की तरह थे एक्टर डारेक्टर सतीस कौसिक की निधन से देज़ भर में शोकी लहर है फैन समेथ कई करवियों ने सोसल मीडिया पर दुख जाहिर किया है सतीस के साथ कई फिल्मों में काम कर चुके स्क्रिप्ट राइटर और फिल्मेकर रूमी जाफरी ने देनिक भासकर को दिये इंटर्व्यू में उन्हें याद किया बातचीत के दोरान रूमी ने का कि हम तो फैमली की तरह दे सतीस कौसिक भाई के हम लोग बुद्वार को पूरी रात वहीं थे जैसे उनके बारें पता चला था हम लोगों का 5-10 लोगों का गुरुप था जो पेसेवर से ज़्यादा परसनल रिष्टा रखते थे बुद्वार की रात तो सतीस की वाइफ और बेटी अकेली थी अपने घर पर मैं और मेरी वाइब वहाँ पहुँचे फिर फोन किया तो अनपमखेर और बोनी कपोल भी साथ आगे काम के इसाफ से देखा जाए तो सतीस की जितने हिट किरदार रहे हैं कैलेंडर को छोड़ कर वैस अप मैंने लिखे हैं सतीस ने बीच में उन किरदारों का कोलाज बना कर भी लगा है साजन चले ससुराल में मुथ्व सामी के किरदार के लिए उनने फिल्म फेयर का वॉर्ड भी मिला था फिर पप्पू पेजर वाला रोल हो या सराफत अली वाली भूम का या फिर कुझ बिहारी वाला किरदार सब मैंने लिखे हैं और उनने उन में चार चांद लगा दिये थे 37 बहुत पॉजिटिव मिज़ाज वाले इंसान थे फोन पर भी हमारी बात होती थी वे आदे घंटे से कम नहीं हुआ करती थी वो मेरे बेटे को बहुत प्यार करते थे मेरे बेटे के आंसु नहीं थम रहे हैं फैमली की तरह थी हम सब रहर सवाल करदार सराफत अली तो बोपाल में कुछ जानने वाले थी उस नाम के साती हुए करदार चोर बाजार में काम करता है तो उसके उलट वाला नाम सराफत अली रखने में वह रोल दिल्चस्प बन गया था हमने उसी करदार से फिल्म बड़े मिया छोटे मिया की शूटिंग शूरू की थी हमने मेभू स्टोडियों में सेट लगाया था अब तो 37 बड़े हेल्थ कॉंसंस भी हो गए थी रेगलर वॉक किया करते थे वेट कम किया था उन्होंने दिल्ली बीजिन्स फंक्षन में वो लास्ट गए थे वहां रात 9 बजे ओन टाइम डिनर कर लिया था उन्होंने साफ का कि भाई हो गया वे बड़ी डिस्प्लेंड ला रही थी सतीस की अच्छी चीज़ यह रही कि उन्होंने एक्टिंग के लावा भी खुद को एक्स्पेंड किया उनकी डारेक्शन की इनिंग भी बहतर रही वे चाहिए तेरे नाम हो यह हम आपके दिल में रहते हैं और हमारा दिल आपके पास है और मुझे कुछ कहना है वे सब सुपर हिट रही